गुड इवनिंग दोस्त, कैसे हैं? आज हम लोग मैथ्स का Mensuration का सेकेंड पार्ट पढ़ने वाले हैं दोस्त। हम लोग पिछले वीडियो में टू डी पढ़े थे, जिसमें हम लोग triangle, square, rectangle, trapezium, parallelogram इन सब के बारे में पढ़े थे दोस्त। इस पार्ट में हम लोग थ्री डी पढ़ेंगे। थ्री डी बोले तो थ्री डायमेंशनल, यानी जिसका लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों होता है, उसको हम लोग बोलते हैं थ्री डी। टू डी किसको बोलते थे? जिसमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई। अगर ये मान लेते हैं ये बोर्ड है तो ये क्या है? चौड़ाई है, और ये हमारा लंबाई है, ये क्या हो जाता है? टू डी हो जाता है। थ्री डी के लिए मान लेते हैं कोई किताब है, कोई बुक है दोस्त, इसमें क्या होता है आप ध्यान से देखेंगे, ये लंबाई है, ये चौड़ाई है और ये इसकी मोटाई है। अगर इस तरह का हम लोग लेते हैं तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं दोस्त? थ्री डी। जैसे आप लोग के लिए समझाने के लिए हम कुछ सामान भी रखें ताकि आपको समझना ज़्यादा इजी हो। ये बॉल है, ठीक है, इसमें क्या है, लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और ऊंचाई भी है। तो ये सब थ्री डी फिगर्स हो गए दोस्त। तो इस तरह से हम लोग समझेंगे। देखिए आपको समझाने के लिए हम मैच बॉक्स भी रखें ताकि सारा फिगर्स को आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये सब थ्री डी फिगर है दोस्त, क्या है? थ्री डी फिगर है, ठीक है। अब एक एक करके हम लोग समझते हैं। आप जैसे ये मार्कर ही देख लीजिए, मार्कर क्या आपका cylinder दिखता है, बेलन, ठीक है दोस्त, इसको हम लोग बेलन बोलते हैं, cylinder है ये। अब क्या होता है, एक एक करके हम लोग समझते हैं थ्री डी फिगर्स के बारे में। सबसे पहला हम लोग समझेंगे क्यूब के बारे में दोस्त। सबसे पहला हम लोग क्या समझ रहे हैं? क्यूब। क्यूब किसको बोलते हैं? आपको याद होगा हम लोग लूडो खेलते हैं ना, लूडो, लूडो, लूडो में जो छक्का होता है, जो डाइस होता है, वो क्या होता है? हमारा क्यूब होता है। आप फ्रीज में बर्फ जमता है क्यूब, क्यूबिकल शेप में, वो हमारा क्यूब होता है। आप रूबिक क्यूब गेम खेलते होंगे, वो रेड ग्रीन येलो जो कलर हम लोग मैच कराते हैं, वो हमारा क्यूब होता है दोस्त। उसका शेप कुछ इस तरह से बनता है, आप ध्यान देंगे, इसकी हर एक चीज को समझना है दोस्त। यहां पर ये हो गया हमारा क्यूब। इस क्यूब में क्या-क्या होता है? क्यूब बनता है दोस्त square जैसे शेप से। कैसे बनता है? square जैसे शेप से। इसका हर साइड क्या होता है? बराबर होता है। मान लेते हैं अगर इसका एक साइड ए है तो इसका जो ऊंचाई है ये भी ए होगा, इसका जो डेप्थ है ये भी ए होगा। देखिए थ्री डायमेंशनल हो गया ना, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, इसलिए इसको थ्री डी फिगर बोलते हैं दोस्त। अब इसमें क्या होता है, इसमें कितना फेस होता है? जैसे आप एक छोटा सा एग्जांपल हम आपको दें, जैसे मान लेते हैं कि ये कॉपी है, इसी को मान लीजिए, मान लीजिए कि ये हमारा क्यूब है, इसका कितना फेस होगा? सिंपल, एक फेस इसके पीछे, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, यानी टोटल कितने फेस हो गए? छह फेस हो गए दोस्त। यानी कि इस फिगर का टोटल छह फेस हो गया। क्लियर है? छह फेस होगा। इसका जो जहां पर सारे साइड आकर मिलते हैं एक पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इसको वर्टेक्स बोलते हैं दोस्त। इसको क्या बोलते हैं? वर्टेक्स बोलते हैं। ठीक है, इसको एजेस बोलते हैं दोस्त, इसको एजेस बोलते हैं। ये एज है, किनारा। ठीक है, जहां पर दो फेस आकर मिलते हैं, इसको जहां पर दो फेस आकर मिलते हैं इसको एज बोलते हैं दोस्त। क्लियर है? इसको एज बोलते हैं। तो अब आपको समझना है इसका हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, इसका एरिया पढ़ेंगे। जैसे इसमें दो चीज समझना है, दो कॉन्सेप्ट है दोस्त। एक होता है टोटल सरफेस एरिया, एक होता है कर्व सरफेस एरिया। कर्व का मतलब क्या होता है? जो कर्व पार्ट होगा उसको बोलते हैं कर्व सरफेस एरिया। जैसे मान लेते हैं ये मार्कर है, ये मेरे सिलिंड्रिकल फॉर्म में है, बस समझने की कोशिश कीजिएगा। जो इसका कर्व पार्ट है, ऐसे जो गोल, ये जो गोल वाला पार्ट है, इसको क्या बोलते हैं? कर्व सरफेस एरिया। क्लियर है? और ऊपर और नीचे का जो है ये बॉटम सरफेस है, ये टॉप सरफेस है। ठीक है, इसको रूफ टॉप बोलते हैं, रूफ सरफेस बोलते हैं, इसको बॉटम सरफेस बोलते हैं। तो आपको क्या करना है, अगर कर्व सरफेस एरिया बोलेगा तो जो कर्व पार्ट है ना, सिर्फ इसका एरिया आपको निकालना है। अगर टोटल सरफेस एरिया बोलेगा तो ये curve part plus top plus bottom. Clear है दोस्त? ऐसे हम लोग निकालते हैं। अब यहां पर देखेंगे, जैसे ये हमारा माचिस का डिब्बी का ही देख लीजिए ना, इसका कर्व पार्ट क्या है, ये जिसमें जिसे देखिए जिधर हम लोग रगड़ते हैं, फास्फोरस वाला पार्ट है, सफेद वाला पार्ट है, फास्फोरस वाला पार्ट है, सफेद वाला पार्ट है, यानी ये चारों पार्ट क्या है, कर्व सरफेस एरिया है। ये चारों का एरिया निकाल के जोड़ दीजिए, क्या निकल जाएगा, कर्व सरफेस एरिया। यानी इसको हिंदी में बोलते हैं वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। वक्र, वक्र मतलब कर्व, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, पृष्ठ मतलब सरफेस। ठीक है, कैसे निकालेंगे सर चारों पार्ट? चूंकि ये square है, square है तो square का एरिया कितना होता है, square का एरिया होता है ए square, यानी कि भुजा square होता है। कितना सरफेस होगा इसमें देखिए, वन टू थ्री एंड फोर, चार, चार फेस हो गया दोस्त, तो फोर, यानी कि इसका C S A curve surface area, curved surface area, यानी कि आप इसको क्या बोल सकते हैं, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। देखिए दोस्त, हम लोग इसको क्या लिखते हैं, CSA। इतना लंबा लिखने में दोस्त बहुत समय लगेगा, सीधे CSA लिखेंगे। और टोटल सरफेस एरिया मतलब पूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, तो उसको हम लोग क्या लिखेंगे, पूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। इसको हम लोग डायरेक्टली लिखेंगे टोटल सरफेस एरिया को हम लोग TSA लिखेंगे दोस्त। इसलिए हम लोग जब बार बार हम लोग अब टोटल सरफेस एरिया या पूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल नहीं बोलेंगे, डायरेक्टली उसको हम लोग TSA और CSA बोलेंगे दोस्त, जल्दी बोला जाएगा और हम लोग का समय भी बचेगा। ठीक है, समझाना था इसलिए आपको बता दिए। अब हम लोग जब इसका CSA निकालेंगे, CSA क्या होगा, चार फेस हो गया, एक इधर का, उसके पीछे का, एक साइड का और उसके सामने वाले का, यानी चार सरफेस हो गया, यानी फोर ए square हो गया। क्या निकल गया, CSA निकल गया दोस्त। अब TSA करने के क्या करना पड़ेगा, ये चारों को plus top plus bottom, top का भी एरिया क्या होगा, ए square, और बॉटम का एरिया क्या होगा, ए square, सबको जोड़ दीजिए, टोटल कितना हो गया, सिक्स ए square. ठीक है, यानी कि एक क्यूब का टोटल CSA कितना हो गया, फोर ए square, और TSA क्या हो गया, सिक्स ए square. ध्यान रखिएगा दोस्त, यानी कि CSA और TSA हम लोग ऐसे निकालते हैं। क्लियर हो गया। अब इसकी बात रही वॉल्यूम की। वॉल्यूम के लिए, वॉल्यूम का मतलब क्या होता है, आयतन। आयतन किसको बोलते हैं, किसी भी बर्तन में जितना सामान अट सकता है उसको हम लोग आयतन बोलते हैं। ठीक है, तब इसका आयतन कैसे निकालेंगे दोस्त, आयतन निकालने के लिए क्या करना है, हम लोग को ध्यान देना है। आयतन निकालने के लिए एक बहुत ही बेसिक फंडा आपको बताते हैं, ध्यान रखिएगा। जैसे कोई भी बर्तन होता है, कोई भी बर्तन होता है, जनरली हम लोग इसमें वही सब बर्तन के बारे में पढ़े जो यूनिफॉर्म शेप में हो, मतलब जैसा उसका जमीन होगा वैसा ही उसका आसमान तक जाएँगे, जमीन से लेकर आसमान तक एक जैसा उठेंगे यूनिफॉर्मली। जैसे ये मार्कर देखिए, जैसे यहां है उसी लगभग उसी आकार में ऊपर तक है, हम लोग ऐसे ही शेप को पकड़ते हैं। ठीक है, इसमें क्या होगा, जैसे अगर इसको पकड़ जाए, जैसे एक बिस्किट ले लीजिए ना, सिंपल ऐसा ऐसा बिस्किट है, एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर सजा दें, तो इसका area of the base, volume का हम समझा रहे हैं आपको, ध्यान रखिएगा। वॉल्यूम बराबर क्या होता है, वॉल्यूम बराबर क्या होता है, एकदम एकदम दिमाग में बैठा कर रखिए दोस्त, इसमें कोई किंतु कोई परंतु नहीं है, ये हर जगह फिट होता है, दुनिया के हर जगह फिट हो जाता है अगर वो यूनिफॉर्म कोई भी ऑब्जेक्ट है तो। वॉल्यूम मतलब क्या होता है, area of the base into height. ये एकदम माथा में डाल लीजिए दोस्त, ये सारे पे सूट करता है, area of the base into height. अब इस फॉर्मूला को देखिए, एरिया ऑफ द बेस क्या होगा, बेस क्या है, ये वाला कैसा दिख रहा है, एक वर्ग के रूप में, एक square के रूप में दिख रहा है। एरिया ऑफ द बेस क्या हो गया, A square. Area of the base क्या हो गया, ए square. और हाइट कितनी है, ए है हाइट, इंटू ए, कितना हो गया, A to the power cube. ये हो गया Volume of the cube. एकदम सिंपल फंडा है दोस्त। यानी हम लोग क्या क्या चीज सीखे, इसका CSA सीखे, TSA सीखे और वॉल्यूम सीखे, ठीक है। उसी तरह से हम लोग हर फिगर का CSA, TSA and volume सीखना है। क्लियर हो रहा है? हम लोग का ये निकल गया किसका, क्यूब का। अब अगला देखते हैं दोस्त, cuboid का देखते हैं, यानी घनाभ का देखते हैं दोस्त, ठीक है। ये याद रखिएगा फार्मूला, ये परमानेंट फार्मूला है दोस्त, हम सब में यूज करेंगे। अब हर बार हम लोग लिखेंगे नहीं, डायरेक्ट हम लोग बोल बोल के काम चलाएंगे दोस्त, ठीक है। और कर्व पृष्ठ क्षेत्रफल को CSA बोलेंगे तो पूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल को TSA बोलेंगे दोस्त, ठीक है। अब एक फिगर और बनाते हैं जिसको कि हम लोग cuboid बोलते हैं, घनाभ बोलते हैं दोस्त। ये किससे बनता है? आयत जैसे डायग्राम वाले जो भी चीज होंगे उसका बनेगा। जैसे आपका कमरा जो होगा, जिस कमरे में आप रह रहे हैं, अधिकांश कमरा जो होता है क्यूब शेप में होता है और कुछ कमरा cuboid शेप में होता है। जैसे हम लोग जिस कमरे में भी यहाँ रिकॉर्डिंग हो रही है, ये हम लोग का cuboid शेप में है दोस्त। ये समझ लीजिए जो माचिस का जो डिब्बी है ना, ये हमारा cuboid है। क्या है दोस्त? माचिस का डिब्बी क्या है? Cuboid है। इसमें देखिए सामने वाला एक फेस आपको rectangle जैसा दिख रहा होगा, इसके पीछे वाला एक rectangle दिख रहा होगा, ये एक rectangle दिख रहा होगा और ये भी आपको एक rectangle दिख रहा होगा, यानी rectangle जैसा फेस में होगा। माने जो फ्रंट फेस होगा वही बैक फेस भी होगा। मतलब जो सामने वाली जो दीवार है, मान लेते हैं मेरा कमरा है ये, तो मेरा जो सामने वाला दीवार है वैसा ही दीवार मेरा ये भी है, और जो मेरा इधर का जो दीवार है वैसा ही दीवार मेरा इधर का भी दीवार है, ठीक है। तो मतलब आमने सामने का जो ऊपर का छत है और जो जमीन है उसका भी सेम शेप होगा, यानी कि आमने सामने का जो भी फेस होगा सब बराबर होगा। क्लियर है? अब यहां ध्यान दीजिएगा, अगर इसकी लंबाई एल मान लेते हैं, ध्यान दीजिएगा, लंबाई एल है, चौड़ाई बी मान लें और ऊंचाई को एच मान लें, यानी कि length breadth and height. Clear है? Length breadth and height. तो अब हम लोग कैसे निकाले थे, जैसे जैसे हम क्यूब में किए हैं वैसे ही वैसे इसमें भी करेंगे दोस्त, कोई चेंजेस नहीं करेंगे, देखिएगा रिजल्ट अपने आप आएगा। हाँ, दोनों में अंतर क्या होगा, चूंकि वहां पर तीनों साइड सेम था इसलिए ए ए ए लेते थे, यहां पर तीनों अलग अलग है इसलिए एल बी एच लेंगे। हम आपको यह भी दिखाएंगे अगर तीनों होता तो क्या हो जाता। देखिए हम सबसे पहले क्या निकालेंगे दोस्त, CSA निकालेंगे। क्लियर है? CSA मतलब मेरे चारों दीवारों का क्षेत्रफल, एक दीवार, दो दीवार, तीन दीवार, चार दीवार, चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकालना है। क्लियर है? जैसे यहां देखिएगा, ये वाला जो फ्रंट आपको जो दिख रहा है जिसपे हम हाथ धरा, ध्यान देखिएगा, ये वाला, ये, ये, ये और ये, इसका क्षेत्रफल कितना होगा, एल इंटू एच, लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है। तो क्या होगा, एल इंटू एच। हम क्या निकाल रहे हैं, CSA, ये एक सरफेस निकल गया। अब ये वाला देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ये, ये, ये और ये, इसे कैसा होगा, लंबाई गुने चौड़ाई, एरिया है तो ना, तो लंबाई क्या हो गया ये, चौड़ाई हो गया ये, यानी कि B H plus B H.
कैपिटल लिख दिए दोस्त, बी एच हो गया। अब देखेंगे क्या, जो फ्रंट का जो एरिया होगा वही उसके बैक का भी एरिया होगा, ऐसा नहीं जाने, जो मेरा इस दीवार का क्षेत्रफल है वही मेरा सामने वाला दीवार का भी क्षेत्रफल होगा। तो जो यहां पर एल एच है इसके पीछे वाला भी एल एच ही होगा, तो प्लस एल एच। और जो ये दीवार है, जो मेरा ये वाला दीवार है, ये इसका बी एच है, तो इसका ये वाला भी बी एच होगा, तो एक और बी एच हो गया, ठीक है। अब देखिए कितना हो गया, L H L H two L H, B H B H two B H. अब देखिए दोनों में टू और एच, टू और एच दोनों में कॉमन है, टू एच कॉमन ले लीजिए तो कितना बचा, एल प्लस बी। समझ में आया, कुछ गया दिमाग में? इसको और हम अच्छे से एलोबरेट कर दें। देखिए आपको, देखिए कितना मस्त फार्मूला बनता है दोस्त, एकदम ध्यान से देखिएगा। और ये हम लोग हर जगह यूज करेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अभी ध्यान से देखिए, हम आपको हमेशा यूज करके दिखाएंगे। ये देखिए ये क्या निकल गया, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं two L plus B into H, क्योंकि यही चीज है ना। देखिए एच यहां गुना में है, मैं एच को खाली लास्ट में लिख दिया बस, और कुछ तो नहीं किया है। एच देखिए हमारा लास्ट में लिखा हुआ है। अब अंतर क्या हो गया, यहां पर two into L plus B, ये क्या हो गया, ये एक आयत का परिमाप होता है, हम लोग पिछले वीडियो में पढ़े थे, आयत का परिमाप होता है ये, क्लियर है। तो अब इसको क्या लिख सकते हैं, perimeter of, perimeter of a rectangle, आयत का परिमाप, ठीक है, आयत का परिमाप क्या निकल गया, पेरीमीटर ऑफ rectangle इंटू ऊंचाई। मेरी राइटिंग थोड़ी अच्छी है दोस्त, बर्दाश्त कीजिएगा। आयत का परिमाप इंटू ऊंचाई, ठीक है, यानी कि ये हो गया पेरीमीटर और ये होगा ऊंचाई। यानी कि किसी भी ज्योमेट्रिकल फिगर का जो यूनिफॉर्म है उसका अगर हम लोग कर्व सरफेस एरिया निकालते हैं तो उसका पेरीमीटर इंटू हाइट होता है, ध्यान रखिएगा। ये फार्मूला है दोस्त, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट है, कहीं पर भी यूज कीजिएगा एकदम टनाटन सा लगता है, कहीं दिक्कत नहीं होती है, ध्यान रखिएगा। किसी भी ज्योमेट्रिकल फिगर जो यूनिफॉर्म है उसका अगर आपको कर्व सरफेस एरिया निकालना है तो क्या चाहिए उसमें, पेरीमीटर ऑफ द बेस, क्या बोलते हैं, perimeter of the base into height, यानी कि आयत का परिमाप, मतलब आयत यहां चूंकि लिखा हुआ है क्योंकि आयताकार फॉर्म में है इसलिए हम आयत लिखे हैं। हम इसको कैसे लिखेंगे, पेरीमीटर ऑफ द बेस, क्या लिखेंगे दोस्त, Perimeter of the base into height, ये इसका होता है क्या, CSA का फॉर्मूला। ये देखिए कॉन्सेप्ट है दोस्त, क्लियर हुआ? Perimeter of the base into height, अगर हम इसको अगर फॉलो कर लेते हैं तो मेरा CSA निकल जाएगा। किसी भी ज्योमेट्रिकल फिगर, लेकिन हाँ यूनिफॉर्म होना चाहिए, याद रखिएगा, हम बार बार बोल रहे हैं यूनिफॉर्म होना चाहिए। अगर यूनिफॉर्म नहीं होगा तो ये काम नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि जो नीचे है ना, बॉटम है, वही एकदम ऊपर तक होना चाहिए, सेम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि यहां पर इतना चौड़ा है, ऊपर में आके इतना पतला हो गया, फिर ऊपर में इतना चौड़ा हो गया, उस पर काम नहीं करेगा। ये पूरा यूनिफॉर्म होना चाहिए, नीचे से लेकर ऊपर तक एक जैसा होना चाहिए, उसी पे ये काम करता है। क्लियर है? CSA निकल गया। अब TSA निकालते हैं दोस्त। TSA में क्या होता है? अब TSA क्या करते हैं? TSA में होता है curve surface area, curve surface area plus top का एरिया प्लस बॉटम का एरिया। क्लियर है? अब टोटल सरफेस एरिया मेरा ये था, क्लियर है? तो CSA का हम यहां एक बार लिख देते हैं दोस्त, आप पूरा इसको नहीं लिखेंगे दोस्त, हम डायरेक्ट इसको लिख लेते हैं, ठीक है। L H plus B H plus L H plus B H, हम लोग क्या निकाल रहे हैं? TSA, TSA of a cuboid, ठीक है, इसको बोलते हैं घनाभ, cuboid बोलते हैं उसको, ठीक है। अब यहां पर ध्यान देंगे, अब इसका टॉप का एरिया क्या होगा? ये लंबाई है और ये चौड़ाई है। चौड़ाई क्या था? बी, लंबाई क्या था? एल, प्लस एक एल बी इधर जोड़ दें, जो यहां पर है वही बेस भी है दोस्त, है ना। तो एल बी एक ठो और, एक ठो एल बी एक ठो और जोड़ दें, एक टॉप एक बॉटम, ठीक है। तो देखिए कितना हो गया, two L H plus two B H plus two L B. अब टू कॉमन हो गया दोस्त, टू कॉमन ले लेंगे, L H plus B H plus L B, ये हो गया आपका TSA। क्लियर है दोस्त? इस तरह से हम लोग TSA निकालते हैं। क्लियर है? आप लोग पेन पेपर लेके बैठिए, जो जो बता रहे हैं दोस्त उसको कॉपी करते चलिए, और जहां पर भी आपको लग रहा है कि ये चीज हमको लिखना चाहिए उसको अपने भाषा में लिखिएगा। जो हम बता रहे हैं वो दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट, जो आप अपने भाषा में लिखेगा वही आपका काम करेगा दोस्त, ठीक है। यहां तक क्लियर है? अब वॉल्यूम निकालते हैं, volume of the cuboid. Volume में क्या बोले थे दोस्त? फॉर्मूला याद कीजिए, area of the base into height, ये हमेशा याद रखिएगा। वॉल्यूम कैसे निकालते हैं? जब कोई भी, अ, जो ऑब्जेक्ट है अगर यूनिफॉर्म है, मतलब जैसा नीचे है एकदम बिल्कुल ऊपर तक सेम है, तो उसका कैसे निकालते हैं volume? Area of the base into height. Area of the base क्या होगा दोस्त? ये वाला इसका बेस है, इसका एरिया क्या होगा? L into B, L into B. और हाइट क्या हो गया दोस्त? हाइट एच।
तो क्या लिखते हैं हम लोग, एल बी एच। कोई दिक्कत है? क्लियर हुआ? एक चीज और, तीन चीज हो गया दोस्त, CSA, TSA और वॉल्यूम। एक चीज और, एक, अ, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन कुछ इस तरह का आता है, एक कमरा दिया जाएगा, उसमें आपको उसका कमरे का डायमेंशन दिया जाएगा, डायमेंशन मतलब उसका मेजरमेंट, लेंथ, ब्रेथ और हाइट दिया जाएगा, और बोला जाएगा कि उस कमरे में मैक्सिमम सबसे लंबा अगर कोई एक बांस या कोई लकड़ी या कोई बाम्बू रखना रहे तो कितना सबसे लंबा बाम्बू रख सकते हैं उसमें, सबसे लंबा। सोचिए क्या हो सकता है, कुछ दिमाग में आया? चलिए हम आपको बताते हैं। अगर सबसे लंबा बाम्बू क्या हो सकता है, मेरे इस कोने से लेकर उस कोने तक, इस कोने से लेकर उस कोने तक अगर हम एक सबसे लंबा लकड़ी रखें, बैम्बू रखें या कुछ भी रखें, तो सबसे लंबा मेरा वही रखा सकता है। यानी कि diagonal of that object, that solid figure, diagonal. अब डायगोनल क्या हो सकता है, इस कोना से लेकर इस कोना तक, यानी यहां से उठाएंगे और पूरा यहां तक लेंगे, तो that is the actual length of वो लकड़ी, बाम्बू जो भी रखना चाहे आप बोल सकते हैं। ये कैसे निकलेगा, इसको निकालने का जो तरीका है दोस्त, इसको ऐसे निकालते हैं, L square plus B square plus H square. ये जो डायगोनल है डी, ये याद रखिएगा, ये डायरेक्ट फार्मूला फिट करेंगे और आंसर आ जाएगा दोस्त। डायरेक्ट हम लोग फार्मूला फिट करेंगे और आंसर आ जाएगा। आपको ये फार्मूला कैसे बना, आपको हम क्या बताए थे, सारे फार्मूला का डेरिवेशन हम एक अलग वीडियो में बना के देंगे दोस्त। सब फार्मूला कैसे बन रहा है, ये सब तो कुछ कुछ है जो हम आपको बना के दिखा रहे हैं, बट जो ये सब कुछ फार्मूला है इसके लिए हम अलग वीडियो बना के आपको देंगे फार्मूला कैसे बनता है। बिल्कुल ऐसे ही बनता है दोस्त, ध्यान देना है, इसके लिए हम अलग से बना के आपको बताएंगे कैसे बनता है सारा फार्मूला, सारा का डेरिवेशन हम आपको देंगे, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। You will get each and everything. यहां तक क्लियर है दोस्त? अब हम अगले में चलते हैं, यानी क्यूब हम लोग सीख लिए, cuboid सीख लिए। हाँ, अ, क्यूब का नहीं बताए थे। क्यूब में क्या होगा, क्यूब का क्या होगा, क्यूब का क्या निकलेगा, क्यूब का डायगोनल क्या होगा दोस्त, ये बोलना उस समय भूल गए थे उसमें, यहां बता देते हैं। लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों तो सेम होता है ना उसमें, उसमें क्या होगा, लेंथ भी ए square, ब्रेथ भी ए square और हाइट भी ए square, तो क्या हो जाएगा, थ्री ए ए square हो जाएगा। तो इसको निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ए रूट थ्री, याद रखिएगा ए रूट थ्री, ए मतलब भुजा गुने रूट थ्री, भुजा गुने रूट थ्री, क्लियर है?
ये था क्यूब का डायगोनल, ये था मेरा cuboid का डायगोनल। क्लियर है? Cuboid का डायगोनल में L square plus B square plus S square, और क्यूब में A square plus A square plus A square का सॉल्व कर देंगे तो ए रूट थ्री आएगा। क्लियर है? चलो अब दूसरा देखते हैं। अब इसके बाद हम लोग सीखेंगे तो जितना भी हम लोग के पास जो सॉलिड फिगर होता है सब थ्री डायमेंशनल बोलते हैं। आपके बुक्स में ये लिख के आता है। जो competitive लेवल के जो बच्चे हैं, जैसे जो सीजीएल वगैरह का तैयारी करते हैं, बिहार एसएससी का भी तैयारी चल रही है, सबकी जो तैयारी चल रही है, चाहे जो बैंक पीओ का तैयारी करते हैं, उन लोगों को ये हायर मैथमेटिक्स कह के आता है, एडवांस मैथमेटिक्स कह के आता है दोस्त। ठीक है, तो आप लोग क्या करना है, एडवांस मैथमेटिक्स ही हम पढ़ा रहे हैं अभी आपको। ये सारा एडवांस मैथमेटिक्स जितना भी है जो आपके सीजीएल वगैरह में आता है, ध्यान से देखिए, क्वेश्चंस कुछ नहीं है दोस्त, सिर्फ ध्यान देने की जरूरत है। हम आपका आज तो भी आपको फार्मूला सब बता रहे हैं, कैसे इसको कॉन्सेप्ट दे रहे हैं। इसके बाद हम आपका कुछ प्रॉब्लम भी सॉल्व कराएंगे, एक एक करके अलग अलग सर कराएंगे। क्यूब का अलग कराएंगे, cuboid का अलग कराएंगे, cylinder का अलग कराएंगे, शंकु का अलग कराएंगे दोस्त, सबका अलग अलग कर देंगे आपको, ताकि आपको समझना आपके लिए थोड़ा आसान हो जाए। अभी हम लोग कर रहे हैं किसका दोस्त, हम लोग क्या किए, क्यूब किए, cuboid किए। अब हम आपको cylinder बताते हैं दोस्त। Cylinder को क्या बोलते हैं, बेलन। क्या बोलते हैं, बेलन। बेलन बोलते हैं दोस्त। बेलन क्या है, जैसे इसका जो फिगर होता है कुछ ऐसा होता है। इसको बहुत सारे किताबों में राइट सर्कुलर cylinder बोला जाता है। राइट सर्कुलर cylinder इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये सीधा होना चाहिए। राइट सर्कुलर का मतलब क्या होता है, राइट एंगल का मतलब क्या होता है, 90 डिग्री। राइट एंगल इसी को ना बोलते हैं दोस्त। ये हमारा 90 डिग्री होता है। मतलब अगर ये इसका रेडियस है, इस circle सर्कुलर फॉर्म में होता है, ये अगर ऐसे कर दें तो ये हमारा 90 डिग्री होगा, इसलिए इसको हम लोग राइट सर्कुलर cylinder बोलते हैं। ये हमारा नीचे में जो बॉटम है, जैसे इसको देखिए, इसका जो बॉटम है ये एक circle, circle के फॉर्म में है, इसका जो बॉटम है circle के फॉर्म में है, और ये पूरा जो है पाइप जैसा है। क्या है, पाइप है, cylinder है दोस्त, बिल्कुल cylinder जैसा है। आप देखे होंगे कोई भी घर में जो पाइप आता है, पानी वाला पाइप होता है, या फिर कोई भी जगह पे हम लोग जो पाइप यूज करते हैं, सब पाइप का सिलेंड्रिकल फॉर्म में पाइप होता है। क्लियर है? <clears throat> अब यहां ध्यान दीजिए, इसका जो मान लेते हैं रेडियस are है, किसका, बॉटम का, जो सर्कुलर बॉटम है ना या टॉप है, क्योंकि सेम होता है, इसका रेडियस are है, हाइट क्या है, एच है। तो आप बोलेंगे कि सर इसका हम लोग अब CSA निकालेंगे। CSA कैसे निकलेगा? CSA देखिए आपको बताते हैं। एक पेपर है मेरे पास, एक छोटा सा नोटबुक है, ठीक है, एक किताब है। ओ, अच्छा अच्छा, स्पोकन इंग्लिश का दोस्त, ठीक है। अब ये किताब है, मान लेते हैं, इसको अगर हम ऐसे मोड़ दें, फोल्ड कर दें, देखिए कैसा दिख रहा है आपको।
ये एक cylinder के फॉर्म में है। कैसा है दोस्त? cylinder के फॉर्म में है। गॉट द पॉइंट? ये जो है cylinder के फॉर्म में है। इधर से ये हमारा क्या होगा, सर्कुलर बॉटम है, सर्कुलर टॉप है। देखिए बिल्कुल ऐसे ही दिख रहा है ना। अगर मान लेते हैं तो ये सर्कुलर फॉर्म में है, तो इसका, इसका अगर आप क्या निकालेंगे, पेरीमीटर। क्या निकालेंगे? पेरीमीटर। आपको याद होगा हम अभी क्या बोले थे, पेरीमीटर। हाँ, पेरीमीटर निकालेंगे तो क्या होगा, टू पाई आर. पेरीमीटर ये होता है ना, टू पाई आर. पेरीमीटर क्या होगा इसका, P is equal to two pi R, perimeter of bottom, perimeter of bottom. Bottom मतलब इसका जो नीचे वाला सरफेस है उसका हम लोग पेरीमीटर निकालें। पेरीमीटर बोले तो परिमिति, पेरी परिमिति, ठीक है, टू पाई आर होगा, टू पाई आर नीचे भी होगा, टू पाई आर ऊपर भी होगा, ठीक है। चलो इसको मान लेते हैं। अगर इसको बीच, इसका हम लोग क्या निकालना है, CSA निकालना है। क्या निकाल रहे हैं, सीख रहे हैं CSA। समझिए दोस्त, CSA, CSA निकाल रहे हैं दोस्त। CSA मतलब कर्व सरफेस एरिया, इसका एरिया निकालना चाहते हैं, ऊपर नीचे वाला नहीं, सिर्फ ये साइड का जो गोल वाला पार्ट है, ठीक है, इसका। अब मान लें इसका बीच से इसका पेट चीर दें, देखिए इसका हम पेट फाड़ रहे हैं, पेट फाड़ रहे हैं। अब देखिए इसका पेट खोल दिए इसे, क्या दिख रहा है, एक rectangle दिख रहा है दोस्त। rectangle का एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ होता है, लंबाई गुने चौड़ाई, लंबाई गुने चौड़ाई, लेंथ इनटू ब्रेथ। लेंथ क्या है इसका, अगर हम लेंथ की बात करें तो लेंथ मेरा क्या है, एच है। एरिया कैसे निकलेगा, क्या है लेंथ, अगर हम इसको लंबाई गुने चौड़ाई बात कर दें तो लंबाई क्या है मेरा, एच है, लंबाई एच है ना जी, ऐसे था तो ये मेरा लंबाई था, खोल दिए। अब ये चौड़ाई क्या था, ये जो circle के फॉर्म में था तो ये क्या था मेरा, सर्कुलर फॉर्म में था ना, तो इसको खोल दिए तो क्या हो गया मेरा, ये चौड़ाई हो गया। तो ये क्या था मेरा, इसकी लंबाई कितनी थी, टू पाई आर. यहां देखिए पेरीमीटर टू पाई आर था, इसको two into pi into R कर देंगे तो क्या निकल गया, टू पाई आर एच। ये CSA हो गया एक cylinder का। cylinder क्या हो गया, CSA। अभी आपको क्या सिखाए थे, अब चलिए अब आपको अपने वाले फार्मूले सिखाते हैं। किसी भी ज्योमेट्रिकल यूनिफॉर्म ज्योमेट्रिकल फिगर का कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, perimeter of the base into height. क्या सिखाया था आपको, perimeter of the base into height. यहां देखिए perimeter of the base into height. मिल गया दोस्त? हम आपको क्या बोले थे, ये फार्मूला यूनिफॉर्म है, हर जगह फिट करता है, लेकिन कंडीशन क्या है, सारा ज्योमेट्रिकल फिगर जो यूनिफॉर्म होना चाहिए, जैसा बॉटम होगा वैसे तो टॉप एकदम एक जैसा होगा, ये एकदम बिल्कुल फिट करता है दोस्त, कहीं भी चेंजेस नहीं होता। क्लियर है? चलो ठीक है, अब बात करते हैं इसका टोटल सरफेस एरिया का। क्या करेंगे बात दोस्त? टोटल सरफेस एरिया। अब TSA निकालेंगे। TSA का मतलब क्या होता है? CSA curve surface area plus area of top and bottom. Area of top क्या हो गया? पाई आर square. बॉटम क्या हो गया? पाई आर square. क्यों? दोनों circle है, circle का एरिया कितना होता है? पाई आर square. यही हम लोग सीखे अपने पुराने वाले वीडियो में, यानी कि पाई आर square नीचे और ऊपर भी क्या हो गया? पाई आर square. यानी कि pi r square plus pi r square कितना हो गया? Pi r square plus pi r square. C S A कितना है? Two pi r h, two pi r h plus two pi r square. अब देखिए यहां पर two pi r, two pi r दोनों में कॉमन ले सकते हैं, टू पाई आर कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा यहाँ? एच प्लस आर. ये आपका फॉर्मूला हो गया। क्लियर है दोस्त? TSA of cylinder two pi r into h plus r, CSA of the cylinder two pi r h. याद रखिएगा CSA कैसा निकलता है? Perimeter of the base into height, perimeter of the base into height. ये यूनिफॉर्म है दोस्त, हर जगह यूज करेंगे हम लोग सेम चीज, और हर बार आपको बताएंगे कि देखिए ऐसे ही ये निकलता है। क्लियर हुआ? CSA निकल गया, TSA हो गया। अब वॉल्यूम निकालें, चलो वॉल्यूम निकालते हैं। आपको समझाने के लिए दोस्त कुछ कुछ सामान हम सामने रखे हैं ताकि आपको हम एग्जाम्पल दे दे के समझा पाएं। अब इसका वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम कैसे निकलता है, हम क्या सिखाते हैं आपको? Area of the base into height. एकदम यूनिफॉर्म फार्मूला है दोस्त, एकदम हर जगह फिट करता है। बाकी लोग आपको रटने के लिए बोलेंगे, रटना तो एकदम नहीं है दोस्त, रटना तो नहीं है किसी भी कीमत पे, समझना है, दिमाग में बैठाना है, सारा प्रॉब्लम छू करके उड़ जाएगा दोस्त, हवा करके आप उड़ा सकते हैं। बस ध्यान से देखिए, एक भी रटना नहीं है, हम कोई रटने वाला बात अभी तक नहीं किए हैं, सब फार्मूला डिराइव हो रहा है, रटना तो नहीं है दोस्त। वॉल्यूम क्या होगा? Area of the base. Clear है? एरिया ऑफ द बेस क्या है? circle के रूप में है, पाई आर square. और क्या बोले थे? Area of the base into height. Height क्या है दोस्त? एच इंटू एच। क्या निकल गया? Pi r square h. Clear है?
बन गया CSA TSA volume. कोई दोस्त कोई प्रॉब्लम? वेरी गुड। हाँ, थोड़ा सा इसमें एक चीज और समझ लेना है कि अगर ये जो वॉल्यूम है, अगर मान लेते हैं यही वाला किताब है, ठीक है, ये मेरा क्या है, थोड़ा सा समझ लेना है तो बस थोड़ा सा दो मिनट और समझेंगे दोस्त, इसमें मजा आ जाएगा समझने में। मान लेते हैं बहुत सारी पाइप जो होती है ना, थोड़ी मोटी होती है, हाँ, पाइप जो होता है थोड़ा थिक होता है, मोटा होता है, यानी ये cylinder थोड़ा मोटा है, मान लीजिए ये cylinder जो है थोड़ा मोटा है। अब ये मोटा cylinder हो गया ना, तो इसका जो circle होगा, इसका फोटो एक बनाते हैं दोस्त, समझिएगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, मैं एक फोटो बना रहा है। ये cylinder जो है थोड़ा सा ये मोटा है दोस्त, ये जो उसका, ये जो उसका मटेरियल है ना, थोड़ा मोटा मटेरियल है, ठीक है, ये मोटे मटेरियल से बना हुआ है, ठीक है, ठीक है दोस्त, कुछ ऐसा ही बन के दिखेगा हम लोग को अगर हम लोग बनाएंगे तो, ठीक है। तो अब क्या है, अगर इस तरह का cylinder का अगर क्वेश्चन आए, cylinder का पाइप मोटा है तो इसको कैसे निकालेंगे? कुछ नहीं, जैसे जैसे इसमें लिखे हैं वैसे वैसे इसको करते जाना है। वेरिएबल क्या होगा, हाइट तो उतना ही रहेगा ना दोस्त, इसकी मोटाई से क्या फर्क पड़ता है, हाइट तो उतना ही रहेगा। अब देखिए सब फार्मूला में ध्यान दीजिएगा, एकदम ध्यान देना है। पाई एक कांस्टेंट है, टू एक कांस्टेंट है, आर वेरिएबल है, ठीक है, क्योंकि इसका जो रेडियस है ये कम ज्यादा होगा। क्यों कम ज्यादा होगा? अरे भैया ये मोटाई है तो यहां सेंटर से अंदर वाला जो दूरी होगा और जो बाहर वाला दूरी होगा, कुछ तो इसका मोटाई में अंतर होगा ना दोस्त, तो मोटाई में अंतर होगा तो रेडियस में भी अंतर होगा। यहां से अंदर वाला रेडियस को अगर हम लोग स्मॉल are मान लें और बाहर वाले रेडियस को, यहां से यहां तक वाले रेडियस को अगर हम लोग कैपिटल आर मान लेते हैं, तो इस मटेरियल के, जिस मटेरियल से ये बना है, जिस धातु से बना है, हो सकता है कि एल्यूमिनियम का हो, हो सकता है लोहा का हो, हो सकता है जीआई पाइप हो, किसी भी तरह का चीज हो, हमको इससे क्या फर्क पड़ता है दोस्त, या प्लास्टिक का भी तो हो सकता है। तो इसकी मोटाई अगर दी हुई है, मोटाई कैसे पता चलेगा? अगर हम यहां पर R, capital R minus small R कर देंगे तो ये क्या निकल जाएगा, thickness of the material, thickness of the material, यानी कि इस मटेरियल की मोटाई निकल जाएगी। क्या निकल जाएगी? मोटाई। ये क्या है, यहां देखिए, यहां से यहां तक का मोटाई निकल गया। क्लियर है? अब बस हम लोग काम हो गया। अब सब फॉर्मूला में फिट करते जाइए, सब निकल गया।
अब देखिए कैसे निकलेगा। अब CSA निकालना है, क्लियर है? CSA निकालेंगे इसका। देखिए अब CSA कैसे होगा, आप ध्यान दीजिए। ये बुक में अगर बोला जाए कि इसका CSA निकाल के दीजिए, आगे यही वाला पाइप है मान लेते हैं, यही वाला पाइप है, CSA निकालिए। CSA कैसे निकलेगा? एक बाहर भी होगा CSA, ठीक है, और एक CSA अंदर भी तो होगा। समझ में आ रहा है? इसमें दो CSA हो गया, एक बाहर का CSA हो गया और एक अंदर वाला CSA हो गया। ये भी तो खोखला है। अगर मान लेते हैं अगर इसको हमको अगर छोटा रहता, खोल के देखते तो अंदर वाला पोर्शन भी तो था और बाहर वाला पोर्शन भी तो था, यानी दोनों हो जाएगा CSA। तो CSA कैसे निकालेंगे? CSA इसका निकालेंगे, इस, इसका, इस फोटो का निकालना है। CSA कैसे निकालेंगे दोस्त? Two pi R, two pi R हो गया, सॉरी टू पाई एच, यहां तक तो क्लियर है। अब हमको चाहिए भैया आर चाहिए, आर कैसे लेंगे? R minus R, R minus R, इस तरह का हमको लेना पड़ेगा, ठीक है। आर माइनस आर. अगर किसी किसी क्वेश्चन में बोला जाता है कि टोटल हमको उसका कर्व सरफेस एरिया दीजिए, ये तो सिंपल कर्व सरफेस एरिया हो गया तो बाहर वाला हम निकाल दिए। अब बोलेगा टोटल कर्व सरफेस एरिया चाहिए तो क्या करेंगे? टोटल कर्व सरफेस एरिया, याद रखिएगा क्या बोलेंगे? टोटल कर्व सरफेस एरिया। तो कैसे निकालते हैं इसको? हम लोग ऐसे करेंगे, इसको हटाइए, पहले बाहर वाला निकालिए, तो बाहर वाला क्या हो जाएगा? टू पाई आर, मान लो कैपिटल आर हो गया एच, प्लस अंदर वाला टू पाई स्मॉल वाला आर लगाए हैं, देखिए एक में कैपिटल आर एक में स्मॉल आर है, तो कैसे बन गया? टू पाई आर कॉमन ले लीजिए, आर नहीं सॉरी एच कॉमन ले लीजिए, यहाँ क्या होगा आर प्लस आर हो गया। ये हो गया आपका सी एस ए, ऐसे निकलेगा। सॉरी यहाँ तो गुना है ना दोस्त, हम बराबर का साइन लगा दिए हैं। कैसे निकल गया? Two pi H capital R plus small R, ये निकल गया क्या इसका सी एस ए। ध्यान में आया? ऐसे बन गया सी एस ए, ऐसे निकलेगा इसका। अब इसका TSA कैसे निकलेगा दोस्त? TSA में भी वही काम करेंगे, टोटल सरफेस एरिया में भी क्या करेंगे, सब जगह आर में हमको यहाँ आर माइनस आर इसका थिकनेस निकाले हैं, यहां पर हम लोग ऐड करके दोनों अंदर बाहर दोनों का निकाल दिए। क्लियर है? TSA भी ऐसे ही निकलता है इसका, जैसे हम लोग यहाँ फार्मूला में पुट करेंगे TSA हमारा निकल जाएगा। ये सब कहां पर काम आता है? जब आपसे कोई पाइप, हॉलो पाइप बोला जाता है इसको, हॉलो थिकनेस वाला पाइप है तो उसमें कितना मटेरियल यूज किया गया है, मटेरियल निकालते हैं दोस्त इसमें कितना मेरा वजन का मटेरियल इसमें यूज किया गया है, ठीक है। इसका जब हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो आपको यहां पर समझ में आ जाएगा। क्लियर है दोस्त? ये cylinder था हमारा। अब हम लोग एक पढ़ेंगे कोन। क्लियर है? चलिए सारा को दोस्त समझते जाइएगा, कोन पढ़ेंगे और sphere पढ़ेंगे दोस्त, हम लोग का कंप्लीट हो जाएगा। ये टू डी जो हम लोग का सबसे अधिक जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है इन्हीं सबसे आता है, जितना हम लोग पढ़ रहे हैं दोस्त। अब उसके बाद ना सारा पता है, ये जितना भी हम लोग, अ, फिगर पढ़ रहे हैं ना, इसमें फिर ऐड हो जाता है, दो दो फिगर को कंबाइन करके बनाया जाता है। जब हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो कंबाइन करके भी पढ़ेंगे। जैसे एक क्यूब रहेगा और क्यूब के ऊपर में एक cylinder रहेगा, एक क्यूब रहेगा, क्यूब के नीचे में चाहे ऊपर में कहीं पर भी sphere डाल दिया जाएगा, हम लोग उसको भी पढ़ेंगे दोस्त। एक अब हम लोग पढ़ते हैं कोन यानी शंकु, राइट सर्कुलर कोन बोला जाता है इसको दोस्त। क्या बोलते हैं इसको? राइट सर्कुलर कोन। क्यों? आपको बताए थे 90 डिग्री है राइट सर्कुलर कोन, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इसके, इसके साइड की जो लंबाई होती है, ये, ये वाली लंबाई जो होती है, इसको बोलते हैं स्लैंट हाइट, तिर्यक लंबाई। क्या बोलते हैं? स्लैंट हाइट बोलते हैं इसको, तिर्यक लंबाई बोलते हैं। इसका रेडियस हमारा आर होता है। <clears throat> जैसे आप देखे होंगे, इसको मान लीजिए एक पेपर है, पेपर समझाने के लिए आपको रखे थे दोस्त। जैसे, जैसे मान लेते हैं कि मेरा पे, ये है पेपर है, इसको अगर हम लोग जैसे आप देखे होंगे, अ, बच्चा लोग का जन्मदिन वाला जो कैप होता है, कुछ इस तरह का फनेल आप देखे होंगे घर में तेल वगैरह डालने के लिए इस तरह का होता है। ये तो चूंकि दोस्त आगे पीछे निकल गया, अगर इसको बराबर कर देते, इसको क्या करते हैं, बराबर कर देते काट के, तो कैसा होता है, कुछ इसी फॉर्म में आता है। देखिए है ना, इसी फॉर्म में, देखिए कुछ इसी फॉर्म में, थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा समझने का, ठीक है। ये नहीं कि सर जी बोलेंगे सर जी कहाँ दिख रहा है सर जी, हमको तो दिखे नहीं रहा है। अरे भैया पेपर है ना, फनेल लेके बैठे तब ना दोस्त, ऐसे ही कुछ दिखता हमको, ठीक है। अगर इसको हम खोल दें तो कैसा दिखेगा? इसको अगर हम खोल देते हैं तो ये मेरा कुछ ऐसे शेप में आएगा, पूरा का पूरा फोटो जो है खुल के कुछ ऐसे दिखेगा। क्लियर है? पूरा फोटो कैसे दिखेगा? ऐसा दिखेगा। तो अब आप बोलेंगे सर इसकी लंबाई एल हो गई, ये मेरा पूरा आर्क हो गया। इसका अब एरिया क्या होता है? Area of this portion, area of this portion, इसको हम लोग बोलेंगे CSA of cone. CSA of cone कैसे निकलता है दोस्त? इसका फॉर्मूला होता है वन बाई टू इंटू, इसको मान लो ए बी मान लेते हैं, इसको ओ मान लेते हैं, length of, length of arc A B into slant height.
इसको क्या बोलेंगे? स्लैंट हाइट, स्लैंट हाइट। अब इसको कैसे करेंगे, इसको जोड़ के देखिए, one by two into R क्या हो जाता है, into two pi R into slant height L. Two से टू काट दीजिएगा, पाई आर एल, ये आपका CSA निकल गया दोस्त। फॉर्मूला याद रखिएगा, one by two into length of the arc A B, A B जो है यहां से यहां तक का लंबाई into slant height, slant height इसको बोलते हैं तिर्यक लंबाई या तिर्यक ऊंचाई, बहुत जगह अलग अलग लिखा रहता है, तिर्यक लंबाई समझ लीजिए, इसको हम अंग्रेजी बोलना मेरे लिए ज़्यादा आसान है, स्लैंट हाइट बोल देते हैं, लेंथ ऑफ द आर्क बोलते हैं ए बी, ए बी का arc, slant height, two pi R into length, clear है? तो हम लोग टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, पाई आर एल बचेगा। यहां तक कोई दिक्कत? अब उसके बाद क्या हो जाता है, हम लोग इसका CSA, CSA तो हो गया, TSA निकालते हैं। TSA क्या होता है, एरिया ऑफ क्या बोलते हैं इसका, CSA plus area of top and area of bottom. Area of top तो कुछ है ही नहीं दोस्त, एरिया ऑफ टॉप, टॉप तो यहां चिपका हुआ है ना, कुछ तो है ही नहीं, खाली बॉटम बचेगा। तो बॉटम क्या है, एक सर्कुलर circle के फॉर्म में है, पाई आर square, यानी कि pi R L plus pi R square, pi R pi R common ले लीजिए, एल प्लस आर, क्लियर है? ये निकल गया हमारा TSA। अब इसका वॉल्यूम कैसे निकलेगा? आप तो हम आपको क्या सिखाए थे, वॉल्यूम तो निकलता है area of the base into height से। दोस्त एरिया ऑफ द बेस तो निकल जाएगा पाई आर square, ठीक है, लेकिन हाइट क्या होगा, इसका हाइट तो वो नीचे ज़्यादा है, ऊपर ज़्यादा है तो कम होकर लास्ट में जीरो हो जा रहा है, तो क्या करेंगे दोस्त, हाइट तो इसका स्लैंट हाइट दिया हुआ है, शेप भी अलग है, यूनिफॉर्म शेप भी नहीं है, तो क्या करेंगे? एक्सपेरिमेंटली ऐसा साबित किया गया है, और जब आप हायर क्लास में जाएंगे तो उसमें साबित किया गया है, लेकिन ऐसे हम मोटे तौर पे आपको समझा देते हैं इसका वॉल्यूम कैसे निकलता है। सेम हाइट का, सेम बेस का, अगर एक सेम हाइट, देखिए यहां से यहां तक का जो हमारा हाइट है ना, इस कोन का ये जो हाइट है, ये दोनों बराबर है, ये दोनों जो है एच है और ये भी एच है, एच है, ठीक है। रेडियस इसका आर है, रेडियस इसका भी आर है। अगर सेम बेस और सेम हाइट का एक कोन ले लीजिए और एक cylinder ले लीजिए, सेम बेस सेम हाइट, याद रखिए कंडीशन बता रहे हैं, ध्यान रखिएगा, सेम बेस और सेम हाइट का अगर एक कोन और cylinder ले लेंगे तो ये cylinder को अगर इसमें भरना भरा जाए तो तीन कोन डालेंगे, मान लेते हैं चावल है या पानी है, कुछ भी है, एक कोन लिया पानी इसमें भर दिया धड़क, फिर एक कोन लिया भरा धड़क, फिर एक कोन भरा भरा धड़क, तो ये पूरा यहां तक भर जाएगा। यानी कि तीन कोन बराबर एक cylinder होता है, सेम बेस सेम हाइट का। तो इसका वॉल्यूम कितना होता है, पाई आर square एच। तो इसका कितना होगा, तीन बार में भरा था ना, तो इसको हम लोग डिवाइड बाई थ्री कर देंगे, तो ये क्या निकल जाएगा, इसका वॉल्यूम आयतन निकल जाएगा दोस्त। इसको कैसे लिखते हैं हम लोग, one by three pi r square h, volume of the cone, volume of the cone निकल जाएगा one by three pi r square h. Clear है, ये निकल गया इसका कोन। कैसे निकला आपको बताएं, अगर इसको तीन बार भरेंगे तो तीन बार में भर जाएगा। अगर इसको मोटे तौर पे अगर ऐसे कर दें, देखिए तीन कोन बन गया ना, एक कोन, दो कोन, तीन कोन, ठीक है, ऐसे पूरा क्लियर हुआ दोस्त। अब इसको इरेज कर दिया जाए, ठीक है। अब हम लोग का बचता है दोस्त एक लास्ट है हम लोग का sphere. Sphere बहुत कमाल का है दोस्त, पता है, sphere बहुत कमाल का है। इसमें एक बहुत अच्छा छोटा सा आ, कहानी नहीं है, छोटा सा एक चीज़ है जो आपको समझना है। अगर उसको समझ लेंगे ना बहुत मजा आ जाएगा। फार्मूला रटना ही नहीं पड़ेगा दोस्त, कोई फार्मूला आप देख रहे होंगे हम लोग को रटना नहीं पड़ रहा है, हम लोग को बस समझना है। समझते चलेंगे ये सारा फार्मूला एकदम टनाटन हो जाएगा दोस्त। सवाल बहुत जल्दी जल्दी बनेगा, खाली ध्यान रखना है, नहीं तो आपको क्या होगा ना, रटना पड़ेगा कैसे बना जी, क्या हुआ, कैसा फार्मूला आया, कहाँ से आया। हम लोग का लास्ट चल रहा है दोस्त sphere है। Sphere को क्या बोलते हैं, गोला बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्त, गोला। अरे भैया गोला बारूद नहीं है, गोला है। गोला कैसा होता है, देखिए आपके लिए एक बॉल भी रखे हैं, देखिए ये बॉल है, यही गोला है हमारा, ठीक है। अब ये गोला है तो खेल लिया जाए एक बार, पहले पढ़ लेते हैं फिर खेलेंगे दोस्त, वीडियो बंद करके हम खेलेंगे। अब क्या है, sphere कैसा हो गया, इसको हम लोग ऐसा फोटो बना देते हैं, कुछ ऐसा फोटो बनाया जाता है, हर जगह किताब में आप देखेंगे ऐसा ही फोटो बनता है sphere का। और एक हेमीस्फीयर बना दें, हेमीस्फीयर बनाएंगे तो दोनों हमको समझना है, ठीक है, हेमीस्फीयर है। अब क्या है कि ये जो गेंद है, ये जो गेंद है ये क्या है आपका sphere है, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर इसका CSA कैसे निकालें, वो आप बोलेंगे सर नीचे तो चिपका हुआ है सर, बीच में आके बहुत बड़ा हो गया है, ऊपर में एकदम चिपक गया फिर से, हमारा पृथ्वी का पृथ्वी से गोल दिख रहा है सर, कैसे निकालें सर, कोई तो यूनिफॉर्म शेप में है ही नहीं। ओके फाइन, क्या किया गया, एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया कि इस, इस बॉल को, इस स्फेरिकल बॉल को इसके ऊपर एक धागे को लपेटा गया। क्या किया गया, धागे को लपेटा गया, लपेटा गया, लपेटा गया। तो यहाँ शुरू किया गया ना, बॉटम शुरू किया गया। अब ध्यान देखिएगा यहाँ पे, और इसको गोल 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 ऐसे ऐसे पूरा लपेटा गया। दिख रहा है आपको? हम ऐसे पूरा कर नहीं रहे हैं, आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए ऐसे गोल गोल लपेटा गया, लपेटा गया, लपेटा गया, पूरा लपेटते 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 पूरा लपेटते हुए, पूरा लपेटते हुए एकदम इस साइड तक भी लपेट दिया गया। समझ में आ रहा है? देखिए इसको हम गोल गोल लपेटे ना, ये ऐसे ही लपटाते जाएगा ऐसे कुछ, और फिर ऐसे ही होते हुए और इस तरफ भी ऐसे ही ऐसे ही होते जाएगा, ऐसे ऐसे। पूरा क्लियर हो गया? ये इस तरह से पूरा गोल गोल अगर एक धागा को लपेट दिया गया तो पूरा एकदम यहां से लेकर यहां तक पूरा धागा को एकदम सटा सटा के, हाँ ओवरलैप नहीं करना है। क्या करना है? ओवरलैप नहीं करना है, बस इसको एक दूसरे पे बढ़िया से सरिया के लपेट दिया गया। क्लियर है? अब तो हम लपेट दिए भैया। अब लपेटने के बाद अब क्या करेंगे उस धागे का? क्या करें उस धागे का? अरे भैया आप, आप तो समझ लीजिए। अब circle बनाया गया सेम रेडियस का। क्या किया गया? सेम रेडियस का circle बनाया गया। तो एक circle, दो circle, तीन circle, चार circle. अब उसी धागे को इसके ऊपर अब ऐसे ऐसे लपेटा गया, बिछा दिया गया पूरा में। बिछाया जाएगा ना ऐसे ऐसे करके पूरा। देखिए जिलेबी नहीं है भैया, धागा लपेट रहे हैं, आपको यहाँ जिलेबी मत दिखेगा, समझिएगा। देखिए गोल गोल बना रहे हैं, देखिए गोल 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 करते जा रहे हैं। देखिए ये पूरा लेके टॉप से एकदम शुरू से सेंटर से लेकर एकदम इसके एज तक, ठीक है, जितना इसका रेडियस है सेम रेडियस का, यहां से यहां तक अगर रेडियस आर है तो सबका रेडियस आर है, सबका रेडियस आर है दोस्त, सबका रेडियस आर है। अगर रस्सी लपेटी गई, जो धागा इस पे लपेटा गया था, जो रस्सी लपेटी गई थी इसके ऊपर पूरा लपेटा गया, तो ये पूरे चार circle को भर लिया। कितना को भरा? चार circle को। चार circle को ये भर दिया, इसका मतलब इसका CSA कितना हो गया? चार circle के बराबर। एक circle का होता है पाई आर square, इसका होगा पाई आर square, इसका होगा पाई आर square, इसका होगा पाई आर square. तो CSA कितना हो गया? Four pi r square CSA of sphere. गोले का निकल गया आपका कर्व सरफेस एरिया।
क्लियर हुआ? यही आपका TSA भी हो गया, यही आपका CSA भी हो गया। इसमें TSA CSA कुछ नहीं होता दोस्त, दोनों सेम ही होता है। क्यों? अरे भैया पूरा तो गेंद का तो आप निकाल ही दिए, अब CSA बचा कहां और TSA कहां बचा, सब एक ही हो गया। इसको CSA बोलिए या TSA बोलिए, सब एक ही बात है, दोनों सेम ही चीज है, दोनों यही होता है। ठीक है, पहला चीज क्लियर हो गया। वॉल्यूम क्या होता है? क्योंकि इसका वॉल्यूम में देखो दोस्त, यहां पर तो कम है, यहां पर मैक्सिमम है, यहां पर फिर कम है, तो इसको हम लोग इंटीग्रेशन के मेथड से निकाला जा सकता है। ऐसे बताना थोड़ा टफ है, इंटीग्रेट करेंगे इसको यहां से यहां तक दो पार्ट में करेंगे तो हमारा आसानी से निकल जाएगा दोस्त। इसको सीनियर क्लास में निकाला जा सकता है, बट अभी हम लोग इसकी जरूरत नहीं है, we need to remember this only. तो कैसे निकालते हैं इसका वॉल्यूम? वॉल्यूम निकालते हैं four by three pi r cube. Four by three pi r cube से हम लोग इसका वॉल्यूम को निकाल लेते हैं। क्लियर हो गया? चलो अब क्या करते हैं, इसमें एक चीज और ध्यान में रखना है। अब तो ये sphere का तो हो गया, अब ये हेमीस्फीयर का क्या करेंगे दोस्त? हेमीस्फीयर का मतलब क्या होता है? हेमी माने आधा, sphere मतलब गोला, अर्ध गोला। ठीक है, अब अर्ध गोले का एरिया क्या होगा? हाँ, अब यहां पर TSA CSA सब काम करेगा दोस्त, अब यहां पर सब काम करेगा, यहां पर तो काम नहीं किया, यहां पर सब अलग-अलग काम करेगा। कैसे काम करेगा? इसका हेमीस्फीयर का, हेमी, हेमीस्फीयर का अब CSA निकालेंगे तो जो कर्व पार्ट है सिर्फ उसी का नहीं लेंगे जी, जो कर्व पार्ट है खाली वो नहीं, कर्व क्या है, यहां से लेके यहां तक, तो इसका आधा कर दीजिए, फोर पाई आर square है बटा टू कर दीजिए, तो क्या हो गया टू पाई आर square, ये हो गया CSA। क्लियर है? अब TSA कैसे निकलेगा? TSA, TSA के लिए क्या सिखाते हैं? टोटल सरफेस एरिया का मतलब चारों तरफ से, इधर भी और ऊपर से, चारों ऊपर नीचे चारों तरफ से जब जोड़ देंगे तो उसको क्या बोलेंगे? TSA बोलते हैं। यहां देखिए नीचे वाला एरिया यानी CSA तो जोड़ना ही है, CSA तो जोड़ना ही है, प्लस टॉप का एरिया। टॉप क्या है भैया? ये देखिए आर है, इसका एरिया क्या निकलेगा? पाई आर square. तो यहां निकालिए पाई आर square, तो कैसे निकल जाएगा? Two pi r square plus pi r square, मतलब three pi r square. TSA of hemisphere is equal to three pi r square. कितना हो गया दोस्त? थ्री पाई आर square इसका एरिया हो गया। क्या? TSA of hemisphere. Clear है? चलो ठीक है। वॉल्यूम कैसे निकलेगा? अरे भैया एक में अटेगा एक गिलास तो दूसरा में कितना अटेगा? आधे गिलास ना अटेगा, तो इसका आधा कर दीजिए, इसका वॉल्यूम कितना हो गया? ये ऐसे है बटा हुआ है, बंटवारा देख कर दे रहे हैं। वॉल्यूम कैसे हो गया? Four by three pi r cube upon two, कितना हो गया? Two by three pi r cube. ये निकल गया volume of hemisphere कितना? Two upon three pi r cube, two upon three pi r cube, दो बटा तीन पाई आर क्यूब हेमीस्फेयर का वॉल्यूम निकल गया। क्लियर है दोस्त? हमको लगता है कि हम लोग मोटा मोटी पूरा समझ गए दोस्त, कहीं रटने की जरूरत नहीं है, पूरा हम लोग समझ चुके हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, अगले वीडियो में कुछ प्रॉब्लम्स को लेंगे अलग-अलग। हाँ, अब जैसे मान लेते हैं कि कोई प्रॉब्लम अगर दो तरह का अगर डायग्राम इसमें मिला हुआ है, जैसे एक छोटा सा आपको एक बताते हैं, हिंट कर देते हैं, अगले वीडियो में हम लोग इसी को सीखेंगे दोस्त, सारा प्रॉब्लम सीखेंगे। जैसे फटाक से हम लोग समझते हैं, जैसे मान लेते हैं एक, अ, जैसे ये आपका हेमीस्फेयर है, इसके ऊपर एक कोनिकल शेप में खिलौना है बच्चे का, इस तरह का हो सकता है, इसका जो भी पूछा जाए। एक हमारा टेंट हो सकता है, टेंट कैसा हो सकता है, एक cylinder होता है ऐसे, इसके ऊपर एक टेंट हम लोग ऐसे लगा देते हैं, इसमें कितना कपड़ा लगेगा, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है, किसी भी तरह क्वेश्चन हो सकता है। इस तरह से दो दो डायग्राम को हम लोग मिक्स कर करके पढ़ेंगे दोस्त, सारा प्रॉब्लम लेंगे एक एक करके हम लोग सब प्रॉब्लम के बारे में भी सीखेंगे, यानी पूरा Mensuration का हम लोग चटनी बना देंगे दोस्त। कोई भी सवाल छूटना नहीं चाहिए competitive लेवल का, चाहे हो, चाहे किसी एग्जाम लेवल का हो, चाहे class 10 हो, चाहे class 9 हो, क्लास 8 हो, कोई भी क्लास का हो, हम लोग का छूटना नहीं चाहिए कोई भी क्वेश्चन। अगले वीडियो में मिलेंगे दोस्त प्रॉब्लम के साथ, एक एक करके सारा प्रॉब्लम हैंडल करेंगे। आप लोग क्या कीजिएगा, इसको देखिएगा, कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर कीजिएगा, एक बार में समझ में ना आए दोबारा देखिएगा, ना समझ में आए तिबारा देखिएगा, बार बार देखिएगा, कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद जब हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, क्योंकि उस समय तो हम लोग ये सब पढ़ेंगे नहीं दोस्त, डायरेक्ट हम लोग फार्मूला वहां पर यूज करेंगे। तो उस समय फार्मूला कहां से आया, आपको लगेगा अरे साला फिर से याद करना पड़ेगा, फिर आप फंस जाएंगे। याद नहीं करना दोस्त, समझ के रखिएगा, याद नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट हम लोग फार्मूला यूज करेंगे और फटाफट हम लोग का सवाल बनेगा दोस्त। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय दोस्त।